जय हिंद साथियों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का अपने YouTube channel U P R T O U Prayagraj में स्वागत है। तो साथियों, आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि यदि आपने जनवरी सत्र में एडमिशन लिया, क्या साथियों, यदि आपने जनवरी सत्र 2024 में साथियों एडमिशन आपने ले लिया है, चाहे आपने यूजी कोर्स से एडमिशन लिया हो या फिर आपने पीजी कोर्स से एडमिशन लिया हो या फिर साथियों आपने सिंगल सब्जेक्ट से एडमिशन लिया हो, तो आप अपना असाइनमेंट पेपर जो साथियों वो कैसे और कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और असाइनमेंट जमा करने का लास्ट डेट क्या है, कब तक आप अपना असाइनमेंट जमा कर सकते हो, इन सब के बारे में एक एक करके पूरी विस्तृत डिटेल, पूरी विस्तृत जानकारी साथियों हम आपको अपने इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जनरली साथियों आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आप UPRTOU की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कीजिए इस प्रकार से, और जब इस प्रकार इसका होम पेज साथियों आपके सामने ओपन होकर आता है तो आप क्या करेंगे, आप चाहे नीचे देखिए एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, नीचे यहाँ पे देखिए एक आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा स्टूडेंट कॉर्नर का। तो आप इस स्टूडेंट कॉर्नर वाले ऑप्शन पे आकर यहाँ से भी आप क्या कर सकते हैं, अपना असाइनमेंट पेपर को डाउनलोड कर सकते हैं। और यदि आप यहाँ से डाउनलोड नहीं कर पाते हैं तो जनरली एक बहुत ही आसान तरीका है कि जब आपके सामने इस प्रकार से का UPRTOU Prayagraj यूनिवर्सिटी का होम पेज आपके सामने इस प्रकार से ओपन हो गया था साथियों, तो यहाँ देखिए ऊपर ही आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर एग्जामिनेशन का ऑप्शन लिखा हुआ है। तो सिंपली आप इस एग्जामिनेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दें। इसके बाद साथियों यहाँ पर देखिए आपको असाइनमेंट पेपर का ऑप्शन लिखा हुआ मिलेगा। उसके बाद सिंपली आप इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर आप जैसे क्लिक करते हैं, इस पर क्लिक करने के बाद यह आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन होके आएगा। और जब आपके सामने इस प्रकार से ओपन होके आएगा तो यहाँ पर देखिए आपको दिया गया है, यहाँ पे सबसे पहले आपको दिया गया है असाइनमेंट पेपर 2023-24 और इसके सामने यहाँ पे क्लिक here का ऑप्शन आपको लिखा हुआ मिलेगा। तो सिंपली आप इस पर क्लिक कर देंगे और इस पर आप जैसे क्लिक करते हैं यह आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन होके आ जाएगा, ठीक है। और जब आपके सामने इस प्रकार से ओपन होके आएगा साथियों, तो यदि आपका सिंगल सब्जेक्ट से एडमिशन है, क्या साथियों, यदि आपका सिंगल सब्जेक्ट से एडमिशन है साथियों, तो इसका जो असाइनमेंट जमा करने का लास्ट डेट है साथियों वह है इकतीस अक्टूबर। क्या है साथियों, इकतीस अक्टूबर, यानी इकतीस अक्टूबर तक आप क्या कर सकते हैं, अपना असाइनमेंट लिखकर जमा कर सकते हैं, ठीक है। तो साथियों यदि आपका क्या है, यदि आपका साथियों सेमेस्टर वाइज एडमिशन है, मान लीजिए यदि आपका यूजी में एडमिशन है, पीजी में एडमिशन है, इन सब में जो एडमिशन होता है साथियों वो क्या होता है, सेमेस्टर वाइज होता है। तो इनका जो असाइनमेंट जमा करने का लास्ट डेट दिया गया है वह आपका दिया गया है इकतीस मार्च। क्या दिया गया साथियों, इकतीस मार्च, यानी इकतीस मार्च तक आप क्या कर सक-, कर सकते हैं यदि आपने यूजी कोर्स से एडमिशन लिया या फिर पीजी कोर्स से लिया है, यानी यदि आपने सेमेस्टर सिस्टम से आपका एडमिशन हुआ है साथियों, तो आप इकतीस मार्च तक क्या करेंगे, अपना असाइनमेंट लिखकर जमा कर देंगे, ठीक है, अपने एचडी सेंटर पर। और यदि आपका ईयरली एडमिशन हुआ है, यानी यदि आपका एकल विषय से एडमिशन हुआ है, ठीक है, यदि आपका एकल विषय से साथियों आपका एकल विषय से एडमिशन हुआ है तो आप इकतीस अक्टूबर तक क्या कर सकते हैं, इकतीस अक्टूबर तक अपना असाइनमेंट लिखकर अपने एचडी सेंटर पर साथियों जमा कर सकते हैं, ठीक है। और यदि आपको देखिए, यदि आपको पीजी कोर्स का असाइनमेंट पेपर डाउनलोड करना है तो आपको यहाँ पे आना होगा। यहाँ पे देखिए पीजी कोर्स का असाइनमेंट पेपर यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए आपको यूजी कोर्स का क्या दिया गया है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको यूजी कोर्स का जो है असाइनमेंट पेपर यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे देखिए डिप्लोमा प्रोग्राम है, डिप्लोमा प्रोग्राम का कोई भी यहाँ पे देखिए असाइनमेंट पेपर नहीं दिया गया है। और यहाँ पे जो लास्ट में आपको दिया गया है साथियों, यहाँ पे जो आपको लास्ट में दिया गया है ये आपका सिंगल सब्जेक्ट का है। क्या है, सिंगल सब्जेक्ट का ये आपका असाइनमेंट पेपर यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे आप स्क्रॉल करके जो आपका पेपर कोड होगा उस पेपर कोड के अनुसार अपना असाइनमेंट पेपर यहाँ से डाउनलोड करेंगे। जैसे देखिए यहाँ पे आपको सिंगल सब्जेक्ट इंग्लिश का दिया गया है, यहाँ पे आपको सिंगल सब्जेक्ट हिंदी का दिया गया है, यहाँ पे आपको सिंगल सब्जेक्ट हिस्ट्री का दिया गया है। इसी प्रकार से हर एक सब्जेक्ट का एक अलग अलग कोड होगा, तो उस कोड के जरिए साथियों आप यहाँ से आके अपना असाइनमेंट पेपर क्या करेंगे, डाउनलोड कर लेंगे। और डाउनलोड कर लेने के बाद साथियों आप इसे लिख कर अपने एच डी सेंटर पर क्या करेंगे, जमा कर देंगे, ठीक है। तो इतना सारा प्रोसेस आपको करना होगा यदि आप असाइनमेंट लिख कर जमा करेंगे। और एक चीज़ और हम आपको बता दें, ज़्यादातर कोशिश आप यही कीजिए, यहाँ पर एक बार आकर आप चेक कर लीजिए, यदि आपका असाइनमेंट पेपर यहाँ पे आया है तो आप डेट की बिल्कुल भी प्रतीक्षा ना कीजिए। क्या कीजिए, आप डेट की प्रतीक्षा बिल्कुल भी ना कीजिए। आप जो अपना यहाँ से असाइनमेंट पेपर आके डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड कर लेने के बाद उसको लिख कर आप अपने एच डी सेंटर से बात कर लीजिए और अपने एच डी सेंटर से बात करने के बाद अपना असाइनमेंट कॉपी लिख कर वहाँ पे जमा कर दें। क्यों? क्योंकि साथियों अब की बार एक खास तौर पर नोटिस जारी किया गया था UPRTOU PRAYAGRAJ यूनिवर्सिटी द्वारा कि यदि आप अपना असाइनमेंट लिख कर नहीं जमा करते हैं तो आप अपना एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड कर पाएंगे, और यदि आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पाएंगे साथियों तो आप अपना एग्जाम भी नहीं दे पाएंगे। तो इसलिए आप अपना असाइनमेंट लिख कर ज़रूर जमा कर दें, ठीक है। तो यदि आपको हमारी यह छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल है साथियों, आपको अच्छी लगी तो आप हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिए। इस वीडियो में इतने साथियों, नमस्कार, जय हिंद।